हेलो फ्रेंस वेल्टम तो मैं आपके साथ को एक ऐसा नासा शेयर करने जा रही हूँ जो हेल्दी भी है और कुछ देर आप खाना बनाने से बच्च भी जाओगे क्योंकि यह थोड़ा हेली भी होता है सब का पेट अच्छे से भी भर जाएगा क्योंकि सब लोग घर पे हैं सबको जल्दी जल्दी कुछ से कुछ कभी खटा कभी मीठा खाने का मन होता है तो इस हेल्दी आन हेवी रेसिपी आशकर में आपके साथ शेयर करने हूँ तो देखिए कितना यमी और टेस्टी बना है यह हमारे मसाले वाले पोहे हैं इसमें नौर्मली ने बहुत पतला और बहुत वाला पोह नहीं लिया है अब हम इसे करेंगे पहले अच्छे से इनको हम घीला करके रख देंगे देखिए हमने एक स्ट्रेणर लिया है उसके ऊपर हम ऐसे पोहे डाल रहे है अगर आप किसी बाउल में इसको दोईंगे और तब उसका पानी आप निकालोंगे न तो नीचे नीचे पानी रह जाता है उसकेस में क्या होता है कि जो पोहे होते हो वो बिल्कुल हलुआ बन ज जाएगा तो अब हम इसे किसी दूसरे बाउल के ऊपर रख करके इसको साइट कर देंगे तो देखिए सबसे पहले हमने खढ़ाई चढ़ा दी है यह गरम हो गई है और अब इसके ऊपर हम दालेंगे थोड़ा सा तेल यहां पे हमने सर्सो कर तेल लिया है जैसे जैसे तेल गरम हो रहा है इसमें हम दालेंगे दो हरी मिर्च आधा चमर जीरा चमर राई यह सर्सो आप काली वाली सर्सो भी ले सकते हैं इसे इनका फ्रेवर और इनकी खुश्बू बहुत अच्छी आती है हलका सा हम इसे तले इसी में फ्राइब कर लेंगे जिसे इन सब का दो फ्रे ग्रेट किया हो मैंने अद्रग भी डाल दिया है इसी कंडिशन पर आपके पास अभी जो भी अवैलेबल सबजी हो आलू तो हो गई होगा बाकी आपके पास अगर गाजर हो शिमला मिर्च हो वो सब भी डाल सकते हैं मैंने आते सिफ अभी आलू यूज किया है वड़ी जोड़ेंगे और जित्तर हमने पोहा लिया है पोह के अंदास से हम इसमें नमक लेलेंगे नमक अभी इसलिए डाल रहे हैं जिसके आलू भी हमारा जल्दी पक जाए हुआ है हलका सा इसको हम चला देंगे और बिल्कुल एक चमश पानी हम यहाँ पर डालेंगे पानी सिर इ करनीशन पर अब मैंने थोड़े से रोस्टेड इसमें मुखी के दाने मैं अलड़ी इनको बंद कर रख दीती हूँ कि डेली इनको प्राइनी करना पड़े आप थोड़ा सा हम इसमें आदा चमश आदा चमश आदा चोटा चमश हम इसमें लालमिश पाउटर डालेंगे होने के बाद 2 सेकेंड के लिए हम इसे फिर से लिट से कवर करतेंगे जिससे यह थोड़ा सा मॉस्ट हो सके हैं मैं सर्फ कर लिया है और थोड़ा सा इसके उपर हम इस तरह से सेव डार देंगे यह ऑप्शनल है लेकिन सेव इसके उपर अच्छा लगता है मेरा बिली एक छ हुआ लगता हुआपा